श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? कल 11 जून को शनिवार के दिन निर्जला एकादशी है, सबसे बड़ी एकादशी, और इसी एकादशी पर केवल 11 काले तिल से बहुत ही अचूक उपाय करना है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा और आपको समझ में भी आएगा। अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में हमेशा की तरह श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखें। देखिए, शिव योग, स्वाति नक्षत्र और सर्वार्थ सिद्धि योग बहुत ही दुर्लभ संयोग है। इस उपाय को करने से भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं, माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं, साथ ही साथ शनि देव भी प्रसन्न होते हैं और आपके पितृ देव भी प्रसन्न होते हैं, क्योंकि काले तिल जो है वो सभी को प्रिय होते हैं। देखिए करना क्या है, बड़ा ही आसान सा उपाय है। आपको एक तांबे के पात्र के अंदर जल भरना है। ध्यान रखें, निर्जला एकादशी के दिन यदि आप आपके घर के मटके का जो पानी है वो उपयोग में लेते हैं तो, तो पितृ जो है वो प्रसन्न होते हैं। और निर्जला एकादशी के दिन तो मटके का पानी का ही उपयोग करना चाहिए। तो मटके का जो पानी है वो तांबे के पात्र के अंदर आपको डाल देना है, ठीक है, उस लोटे के अंदर डाल दें। अब आपको 11 काले तिल के दाने लेना है। अब आप क्या करेंगे, आपके घर के मंदिर में आ जाएं और ये लोटा और काले तिल लेकर के आ जाएं, ठीक है। 11 तिल एक एक करते हुए जल के पात्र के अंदर डालना है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते हुए, ठीक है। आगे आपको इतनी बात समझ में आए। अब बड़े ध्यान से सुनना, इस पात्र को उठाना और आप किसी भी पीपल के वृक्ष के वहां पर जाना, ठीक है। पीपल की जड़ में ये जो जल है ये आपको अर्पित कर देना है, लेकिन ध्यान रखें पूरा जल अर्पित नहीं करना है, थोड़ा सा जल आपको बचा करके रखना है। आगे आपको बात समझ में आए? जब आप जल अर्पित करेंगे तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय का कम से कम 11 बार जाप करेंगे, ओम शम शनिश्चराय नमः का 11 बार जाप करेंगे और उसके बाद ओम पितृ देवताय नमः इस मंत्र का भी 11-11 बार जाप करेंगे। यानी कि तीनों मंत्रों का 11-11 बार आपको जाप करना है। और आपके जीवन में यदि शादी से जुड़ी कोई परेशानियां हैं, विवाह नहीं हो पा रहा है, या धन संबंधित कोई परेशानियां हैं, या व्यापार नहीं चल रहा है, या शनि की साढ़े साती ढैया कुछ भी हो, तो उन्हें सबको दूर करने की आपको प्रार्थना करनी है, ठीक है। अब आपके पास बचा आधा जल। अब इस आधे जल को, काले तिल मिश्रित ये जो जल है इसको लेकर के आपको शिव मंदिर में जाना है। बड़े ही ध्यान से सुनना, शिव मंदिर में आप जाएंगे और ये जो जल है वो शिव जी के ऊपर आपको अर्पित करना है। ध्यान रखें, काले तिल मिश्रित जल अगर शिव जी के ऊपर अर्पित करते हैं तो शनि देव बहुत प्रसन्न होते हैं। जैसे ही आप काले तिल मिश्रित जल भगवान शिव के ऊपर चढ़ाएंगे तब आपको पीपलेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए आपको ये जल चढ़ा देना है, ठीक है। पीपलेश्वर महादेव का स्मरण करें, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का 11 बार जाप करें और आपकी जो भी इच्छा है, जो आपने पीपल के पेड़ के वहां पर बोली थी, वही इच्छा आपको यहां पर भी बोलनी है और इस प्रकार से ये पूरी क्रिया करनी है। देखिए, समझाने का पूरा प्रयास किया है, सुबह से लेकर के शाम तक सूर्यास्त से पहले पहले इस उपाय को कर लें। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।